स्वागत है आपका अपने चैनल एकलव्य स्नातक पे और मेरा नाम है सचिन और आज की इस video में हम पढ़ने वाले हैं BA Hindi honours semester one से जो आपका कोर सब्जेक्ट है हिंदी भाषा और उसकी लिपि का इतिहास, उसकी जो इकाई दो है यानी कि UNIT 2, उसकी जो वीडियो सेकंड है आज हम वो करने वाले हैं, क्योंकि वीडियो वन में हमने ऑलरेडी कुछ चीज़ें पढ़ी थी और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हिंदी भाषा क्षेत्र एवं बोलियाँ। ठीक है, तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और आपको बताना चाहूँगा अगर आपकी कोई प्रॉब्लम हो या कोई डाउट हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, मेरा यूज़र नेम आपके सामने है। अगर हम सिलेबस की बात करें तो इकाई दो में आपको चार टॉपिक पढ़ने हैं, जिसमें से पहला टॉपिक अभी तक आपका चल रहा है, ठीक है, हिंदी भाषा क्षेत्र एवं बोलियां। तो आइए वीडियो को अब स्टार्ट करते हैं। तो टॉपिक है हमारा आज का हिंदी की उपभाषाएं और बोलियां, और इसी को हम आगे बढ़ाएंगे। जो हमने वीडियो वन में कुछ चीज़ें पढ़ी थी और जो बची हुई हैं वही अब हम कंप्लीट करेंगे। तो उपभाषा हमने पश्चिमी हिंदी पढ़ी थी, जिसमें हमने खड़ी बोली, हरियाणवी, ब्रजभाषा, कन्नौजी और बुंदेली के बारे में हमने पढ़ा था। और आज की इस video में हम पूर्वी हिंदी के बारे में पढ़ेंगे, जिसके अंदर जो कि बोलियां हैं वो है अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी। ठीक है, तो आइए वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो पूर्वी हिंदी जो कि एक उपभाषा है हिंदी की, इसकी विशेषता क्या है कि पूर्वी हिंदी में तीन बोलियां आती हैं, ठीक है, जिसमें पहली है अवधी, दूसरी है बघेली और तीसरी है छत्तीसगढ़ी। पूर्वी हिंदी का हिंदी में विशेष स्थान है, ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पूर्वी हिंदी, क्योंकि इसमें तुलसीदास और रामचरितमानस जैसी कृतियां हैं। ठीक है, तुलसीदास जैसे बड़े बड़े रचनाकारों ने अवधी में, ठीक है, मतलब लिखा है और मतलब पूर्वी हिंदी में काफ़ी ज़्यादा, इसीलिए इसकी इंपॉर्टेंस ज़्यादा है, क्योंकि रामचरितमानस जैसी कृतियां भी आपको देखने को मिलेंगी इसमें। और क्या है इसके अंदर, ग्रियर्सन ने, यानी कि जो जॉर्ज ग्रियर्सन है, उन्होंने पूर्वी हिंदी की उत्पत्ति अर्धमागधी अपभ्रंश से बताई है। यानी कि जो पूर्वी हिंदी जो उपभाषा है उसकी जो उत्पत्ति है वो अर्धमागधी अपभ्रंश से यहाँ पे ग्रियर्सन जी ने बताया है। और वहीं जो धीरेन्द्र वर्मा जी हैं, और इन्होंने बताया कि पूर्वी हिंदी का विकास मागधी अपभ्रंश से हुआ है। तो दोनों की अलग-अलग राय है, ठीक है। ग्रियर्सन ने कहा कि अर्धमागधी अपभ्रंश से और धीरेन्द्र वर्मा ने कहा मागधी अपभ्रंश से। तो आपको दोनों ही लिखना है। पूर्वी हिंदी की प्रमुख बोलियां, अब हम देखते हैं कौन-कौन सी बोलियां इंपॉर्टेंट हैं। एक तो है अवधी, दूसरी है बघेली और तीसरी है छत्तीसगढ़ी। अब इन्हीं बोलियों को हमें समझना है अंदर तक डीप में। तो पहली बोली है अवधी, और अवध की बोली को अवधी कहा गया है, ठीक है, जो उत्तर प्रदेश का अवध का इलाका है वहां की बोली को अवधी कहा गया। इसके जो प्रमुख क्षेत्र हैं, यानी कि कहाँ कहाँ पे अवधी बोली जाती है, वो है लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली, फैजाबाद, प्रतापगढ़, इलाहाबाद और फतेहपुर। और राम भक्ति शाखा का केंद्र अवध मंडल ही रहा है, ठीक है। राम भक्ति शाखा जिन्होंने श्री राम के ऊपर जो बहुत सारी रचनाएं करी, ठीक है, और जो अवधी में करी, उसका जो मेन केंद्र रहा है सभी रचनाओं का और मतलब राम भक्ति शाखा का, वो अवध मंडल ही रहा है।
और अगर हम प्रमुख कवि की बात करें अवधी के, वो है तुलसीदास जी, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं। अवध का प्राचीन नाम कौशल था, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखना कि अवध का पुराना नाम कौशल था, इसलिए अवधी को, अतः अवधी को कोसली के नाम से भी जाना जाता है। मध्यकालीन हिंदी साहित्य में अवधी भाषा का विकास शिखर पर था। अगर हम मध्यकालीन हिंदी साहित्य की बात करें तो अवधी में बहुत सारी रचनाएं हुई। और वर्तमान क्षेत्र अगर हम देखें अवधी कहाँ कहाँ पर बोली जाती है, तो वर्तमान समय में अवधी जो है वो फैजाबाद, सुल्तानपुर, बाराबंकी, अंबेडकर नगर, लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली, सीतापुर, लखीमपुर खीरी, इलाहाबाद, फतेहपुर, प्रतापगढ़, कौशाम्बी, बलरामपुर और श्रावस्ती, गोंडा, बहराइच, बस्ती, वाराणसी, मिर्जापुर, जौनपुर, इन सब जगहों में आज के टाइम पे अवधी बोली जाती है। और वर्तमान क्षेत्र मैंने आपको बता दिए हैं। और इसके अलावा भारत के बाहर फिजी, त्रिनिडाड, गुयाना, मॉरिशस और दुबई में भी इस बोली को बोलने वाले लोगों की संख्या बहुत ज्यादा है। अगर हम व्याकरण की बात करें अवधी के, तो खड़ी बोली की तुलना में अवधी के स्वरों की मात्रा कुछ कम होती है। देखो खड़ी बोली में स्वर थोड़े ज्यादा मिलेंगे आपको, जबकि अवधी के स्वरों की मात्रा थोड़ी कम होती है। और अवधी में णा के स्थान पर ना हो जाता है, ठीक है, और ड़ा के स्थान पर रा हो जाता है। ये इसके व्याकरण की विशेषता है। ये पॉइंट याद रखना जो भी मैं व्याकरण के आपको बताता हूं, क्योंकि ये लिखना बहुत जरूरी है। और उदाहरण के लिए श जो है यहाँ पे खा हो जाएगा, ठीक है। अगर हम अवधी में देखें तो श को खा बोला जाएगा और भाषा को भाखा कहते हैं यहीं पे, ठीक है, क्योंकि श को मैंने आपको बताया क्या हो जाएगा, खा हो जाएगा, तो भाषा को बोलेंगे भाखा, भूषण को बोलेंगे भूखन, ठीक है, क्योंकि शाह क्या बन जाएगा, ख बन जाएगा। तो ये इसके उदाहरण थे। अब पूर्वी हिंदी की जो दूसरी बोली है वो है बघेली। बघेलखंड की बोली को बघेली कहा गया। और बघेली के अंदर रीवा, जबलपुर, मांडवा, बालाघाट, ये सारे जिले आते हैं जहां जहां पर बघेली बोली जाती है। और बघेली में लोक, जो आपको लौकिक साहित्य है यानी कि लोक साहित्य है वो बहुत मिलता है। ग्रामीण लेवल पे बघेली जो है बहुत ज्यादा फेमस है। और बघेली का उद्भव जो है वो अर्धमागधी अपभ्रंश के एक रूप से हुआ, ठीक है, तो अर्धमागधी अपभ्रंश से इसका विकास माना जाता है। और बघेली को अवधी की दक्षिणी शाखा भी हम कह सकते हैं, ठीक है। और रीवा और इसके आसपास के इलाके बघेल राजपूत के वर्चस्व के कारण बघेलखंड कहलाए, ठीक है। जो रीवा जो इलाका है, ठीक है, उसके आसपास के जो क्षेत्र हैं वहां पे बघेल राजपूतों का काफी ज्यादा दबदबा था, तो वो इलाके क्या कहलाए, बघेलखंड। और वहां की बोली जो है वो कहलाई बघेली, या इसको बघेलखंडी बोली भी कहा जाता है।
अगर हम व्याकरण की बात करें तो देखो व्याकरण आपको जरूर पता होना चाहिए कि अवधी की अपेक्षा बघेली में व से ब उच्चारण करने की प्रवृत्ति ज्यादा है, ठीक है। तो अवधी में अगर हम तुलना करके देखें बघेली की, तो बघेली के अंदर क्या होता है, व से उसको ब बना दिया जाता है। और परसर्गों में कर्म संप्रदान का, के, का, ठीक है, और इनके अलावा कहाँ और करण अपादान में ते के अतिरिक्त तार बोला यहाँ लिखा जाता है, ठीक है। तो ये व्याकरण की विशेषताएं हैं जो कि आपको याद रखनी है। और अगर इसमें देखें तो यहाँ पे मुझे जो शब्द है इसको बघेली में अगर हम देखें तो कहा जाएगा मुआ या मोही, ठीक है, और तुझे को त्वा या तोही, ठीक है। तो ये इसके उदाहरण भी आपको याद रखने हैं। अब पूर्वी हिंदी की जो अगली बोली है वो है छत्तीसगढ़ी। छत्तीसगढ़ी में क्या होता है, छत्तीसगढ़ जो आपने सबने ही सुना होगा नाम, छत्तीसगढ़ की बोली को छत्तीसगढ़ी कहा जाता है। और मध्य प्रदेश का रायपुर, बिलासपुर, जो ये जो जिले हैं ये इसके प्रमुख केंद्र हैं, यानी कि इन जगहों पर छत्तीसगढ़ी बहुत ज्यादा बोली जाती है। और मध्य प्रदेश के पूर्वोत्तर में पलामू, ठीक है, बिहार के आसपास ही, और उसकी सीमा से लेकर दक्षिण में बस्तर और पश्चिम में बघेलखंड को छूता हुआ और पूर्व में उड़ीसा की सीमा तक फैला हुआ जो क्षेत्र है उसे वर्तमान में छत्तीसगढ़ के नाम से हम जानते हैं, ठीक है। आप सबने ही छत्तीसगढ़ का नाम सुना हुआ होगा। और अगर हम क्षेत्र की बात करें तो जहां जहां पर मतलब छत्तीसगढ़ी ज्यादातर बोली जाती है तो उसका क्षेत्र है यहाँ पे सरगुजा, कोरिया, बिलासपुर और रायगढ़, रायपुर, दुर्ग, नंदगांव, कांकेर, इन इलाकों में छत्तीसगढ़ी जो है वो बोली जाती है। और इस भाषा में कई आदिवासी गीत भी लिखे गए हैं, ठीक है। आदिवासी लोगों को आप सब जानते होंगे, तो आदिवासी जो गीत हैं वो भी बहुत सारे छत्तीसगढ़ी भाषा में लिखे गए या बोली में लिखे गए। और इस क्षेत्र में कई लाख आदिवासी रहते हैं छत्तीसगढ़ के इलाके में, और उनकी बोलियों पर मराठी, तेलुगु और उड़िया का प्रभाव भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, जो वो बोलते हैं। अगर हम व्याकरण की बात करें तो इस बोली में महाप्राणीकरण अधिक दिखाई देता है और इसके साथ साथ अघोषीकरण भी बहुतायत रूप में होता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है छत्तीसगढ़ी बोली का कि इसके व्याकरण की एक विशेषता है कि इस बोली के अंदर महाप्राणीकरण ज्यादातर आपको देखने को मिलता है। उदाहरण के लिए सा को यहाँ पे छा कहा जाएगा, ठीक है, सा से छा बन जाएगा। और इसी के साथ हमारी ये वीडियो समाप्त होती है। जल्दी ही बची हुई उपभाषाएं और उनकी बोलियां हम कंप्लीट कर लेंगे। और अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, बेल आइकन दबा दें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। कमेंट बॉक्स में आपको बताना है वीडियो कैसी लगी और ज़्यादा से ज़्यादा आपको वीडियो को शेयर कर देना है। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।